नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे जो हमारी सीरीज़ है Uttarakhand GK MCQs practice set series, और इस सीरीज़ का आज हमारा 41 वीडियो है, यानी कि इकतालीसवां पार्ट है। आज के वीडियो में भी आपको उत्तराखंड के 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पे देखने को मिलेंगे और इनसे जुड़े हुए जो भी आपके एक्स्ट्रा फैक्ट होंगे उनको भी यहीं पर क्लियर करते हुए चलेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक इस सीरीज़ के प्रीवियस 40 पार्ट्स को नहीं देखा, प्लेलिस्ट में जाके आप उनको देख सकते हैं। इस वीडियो के एंड में भी आपको अपना स्कोर कमेंट करके बताना है कि 20 में से कितने मार्क्स आपके यहाँ पर बने। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, ब्रिटिश सरकार ने कुमाऊं में पृथक वन विभाग की स्थापना कब करी? तो कुमाऊं के अंदर वन विभाग की स्थापना कब की गई? सही आंसर है ऑप्शन बी, 1868 में कुमाऊं में वन विभाग की स्थापना की गई। अगर पूछा जाए गढ़वाल में वन विभाग की स्थापना कब हुई, तो गढ़वाल के अंदर अठारह सौ उनहत्तर में वन विभाग बना। और अगर टिहरी रियासत की बात करें तो टिहरी रियासत में अठारह सौ पिचासी में वन विभाग बना। तो ये तीनों बातें आपको याद रखनी हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विलियम ट्रेल ने कुमाऊं को कितने परगनों में विभक्त किया था? तो विलियम ट्रेल ने पूरे कुमाऊं को उस समय 26 परगनों में विभाजित कर दिया था, ये आपको ध्यान रखना है। विलियम ट्रेल कुमाऊं का दूसरा कमिश्नर था और वास्तविक संस्थापक भी इसी को माना जाता है कुमाऊं कमिश्नरी का यहां पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार धामों में से कौन सा धाम सबसे कम ऊंचाई पर स्थित है? तो आपके जो चार धाम हैं, गंगोत्री, यमुनोत्री, बद्रीनाथ और केदारनाथ, इनमें सबसे कम ऊंचाई पर कौन सा धाम स्थित है? सही आंसर है आपका ऑप्शन बी, गंगोत्री धाम, ठीक है। तो सबसे कम ऊंचाई पर आपका गंगोत्री है और सर्वाधिक ऊंचाई पर अगर पूछा जाएगा तो केदारनाथ धाम इन चारों धामों में सबसे ऊंचाई पर स्थित है। अगर ऊंचाई की मैं बात करूं तो ये लगभग आपका 3580 के करीब है, ठीक है, एग्जैक्ट नहीं है, 3580 3581 ऐसा है। बद्रीनाथ की बात करें ये लगभग आपका 3100 के करीब है, गंगोत्री आपका 3000 के करीब है और यमुनोत्री आपका लगभग 3200 के करीब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकटेश्वर गुफा कहाँ स्थित है? तो देखिए ये जो प्रकटेश्वर गुफा है ये आपके उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर है। अगला प्रश्न है, भुलाताल कहाँ स्थित है? तो भुलाताल ये आपका पौड़ी में लैंसीडॉन में स्थित है। तो ऐसे क्वेश्चन आपके बन सकते हैं, ताल को लेकर, झील को लेकर, पर्वत, पहाड़, गुफा, इनको लेकर प्रश्न बनते रहे हैं। यहाँ तक कि जो ऊंचे ऊंचे आपके पर्वत हैं उनकी हाइट को लेकर भी प्रश्न पूछे जाते रहे हैं, ठीक है। तो आप ऐसा कुछ नहीं सोच सकते हो कि क्या एग्जाम में पूछा जाएगा क्या नहीं आएगा। ये उत्तराखंड है, यहाँ आपको लगभग सब पढ़ना पड़ेगा जो आपकी बुक्स में लिखा है। तो भुलाताल आपके लैंसडाउन में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है।
अगला प्रश्न है, सरकार द्वारा नायक बालिका रक्षा कानून किस वर्ष पारित किया गया? अब देखिए यहाँ पे कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है, ध्यान से इसको सुनिएगा और हो सके तो इनको आप नोट जरूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं, नायक बालिका रक्षा कानून ये पारित किया गया 1929 में, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। अब कुछ बातें हैं उनको ध्यान रखना, कुछ ईयर्स हैं वो आपको याद रखने हैं। सबसे पहला साल है 1919। 1919 में कुमाऊं परिषद के द्वारा नायक सुधार समिति का गठन किया गया, ठीक है। आपको पूछा जाएगा नायक सुधार समिति का गठन कब हुआ? 1919 में। किसने किया? कुमाऊं परिषद ने, ठीक है। अगला साल जो आपको याद रखना है वो है 1924। 1924 में ब्रिटिश सरकार के द्वारा यानी कि कुमाऊं कमिश्नर के द्वारा यहां पर नायक सुधार कमेटी का गठन किया गया या नायक सुधार समिति जो पहले बनी थी वो बनाई कुमाऊं परिषद ने, जो 1924 में बनी। आपको नाम लेकर पूछा जाएगा कि अंग्रेजों के द्वारा नायक सुधार कमेटी या समिति का गठन कब हुआ, तब आप बताएंगे 1924। कुमाऊं परिषद ने कब बनाई? 1919 में, ठीक है। ये दो बातें क्लियर हुई। 1924 में जो ये समिति बनी अंग्रेजों के द्वारा, इसका अध्यक्ष बनाया गया स्टिफ को, ठीक है, स्टिफ को इसका अध्यक्ष बनाया गया। अब अगला साल जो आपको याद रखना है वो है आपका 1925। 1925 में नायक सुधार सभा इसका आयोजन किया गया, ठीक है। तो अगर सभा पूछेगा, नायक सुधार सभा ये आपके 1925 में आयोजित हुई कुमाऊं परिषद के द्वारा। और फाइनली 1929 में आपका नायक बालिका रक्षा कानून बना। इससे पहले एक वर्ष और है 1928। 1928 में नायक सुरक्षा अधिनियम आया। तो ये दो बातें आपको याद रखनी है, नायक सुरक्षा अधिनियम पूछेगा 1928, नायक बालिका रक्षक कानून पूछेगा 1929। इसीलिए मैंने कहा आपको इसको नोट करना है। जल्दी से इसको रिवाइज कर लेते हैं। देखिए 1919 में कुमाऊं जो परिषद थी उसने नायक सुधार समिति बनाई। अंग्रेजों के द्वारा नायक सुधार समिति 1924 में बनाई गई, अध्यक्ष इसका स्टिफ को बनाया गया। 1928 में नायक सुधार अधिनियम इसको पारित किया गया और 1929 में नायक बालिका रक्षा कानून पारित किया गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वांडरिंग इन द हिमालय किसकी किताब है? तो वांडरिंग इन द हिमालय ये किताब लिखी है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है, पीटर बैरन के द्वारा यह किताब लिखी गई है। इसकी किताब एक और है जो आपको याद रखनी है, हिममाला। तो हिममाला नामक किताब भी पीटर बैरन ने लिखी है। अगला प्रश्न है आपका, किस कुमाऊं कमिश्नर ने कूली काम में जेल के कैदियों को लगाया था? तो कूली के काम में जेल के कैदियों को लगाने वाला कुमाऊं कमिश्नर कौन था? सही आंसर है यहां पर option C, Henry Ramsay. Henry Ramsay ने कुमाऊं जो उस समय जो कूली काम होता था, कूली बेगार प्रथा थी, उसको खत्म करने के लिए या उस पर कंट्रोल करने के लिए जेल के कैदियों को उसमें लगाया ताकि जो आम नागरिक है उनके ऊपर उसका बोझ ना पड़े, ठीक है। तो जेल के कैदियों को किसने लगाया? रैमजे ने। इसके अलावा एक और पूछा जाता है कि कुमाऊं जो ये कुली प्रथा थी, इसको कंट्रोल करने के लिए, खत्म करने के लिए खच्चर सेना का गठन किसने किया? तो खच्चर सेना विलियम ट्रेल ने बनाई थी। ठीक है, दोनों बातें याद रखनी है। जेल के कैदियों को लगाया रैमजे ने, खच्चर सेना बनाई विलियम ट्रेल ने। नेक्स्ट है, किस वर्ष नैनीताल गजेटियर में उत्तराखंड को हिल स्टेट नाम दिया गया? तो उत्तराखंड के लिए हिल स्टेट ये नाम कौन से उसमें दिया गया? तो नैनीताल गजेटियर में, और किस वर्ष दिया गया? 1904 में दिया गया। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड चाय विकास बोर्ड कहाँ स्थित है? तो देखिए, जो ये उत्तराखंड चाय विकास बोर्ड है ये आपका अल्मोड़ा में स्थित है और इसकी स्थापना आपको ध्यान रखनी है कब होती है, तो 12 फरवरी 2004 को अल्मोड़ा में उत्तराखंड चाय विकास बोर्ड का गठन किया जाता है। ठीक है, तो आपको यह ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 11, गढ़वाल का चाणक्य किसे कहा जाता है? देखिए, गढ़वाल का चाणक्य पूछा जा रहा है, ये कहा जाता है ऑप्शन सी पुरिया नैथानी को गढ़वाल का चाणक्य कहा जाता है। अगर पूछा जाता कुमाऊं का चाणक्य तो आप बताते हर्षदेव जोशी को। ठीक है, हर्षदेव जोशी और औली में कंफ्यूज मत होना, हर्षदेव जोशी को कहा जाता है कुमाऊं का चाणक्य। ठीक है, हर्षदेव औली स्वतंत्रता सेनानी थे और इनको कुमाऊं का या यहाँ का उत्तराखंड का मुसोलिनी भी इनको कहा जाता है। इसके अलावा काली कुमाऊं का शेर हर्षदेव औली को कहते हैं। तो इनमें कंफ्यूजन मत करना, ठीक है, इसीलिए मैंने तीनों यहाँ पे आपको नाम दिए ताकि यहीं पर आपका कंफ्यूजन क्लियर हो जाए। तो गढ़वाल का चाणक्य पुरिया नैथानी, कुमाऊं का चाणक्य हर्षदेव ओसी जोशी और काली कुमाऊं का शेर हर्षदेव औली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस चंद राजा ने गढ़वाल नरेश को पराजित किया और श्रीनगर पर अधिकार कर लिया? सही उत्तर है इसका ऑप्शन सी जगतचंद। देखिए जगतचंद काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, क्योंकि यहाँ ये हमको काफ़ी सारे प्रश्न देता है। पहला प्रश्न यही देता है कि इसने गढ़वाल नरेश को, उस समय गढ़वाल नरेश कौन था जब इसने इसको पराजित किया? तो फतेहपति शाह उस समय गढ़वाल का शासक था। जगतचंद ने फतेहपति शाह को पराजित किया और श्रीनगर पर अपना अधिकार कर लिया था। ठीक है, एक क्वेश्चन ये बना। दूसरा प्रश्न, चंदों में किस चंद राजा के काल को कुमाऊं का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो कुमाऊं का स्वर्ण काल भी जगत चंद के काल को कहा जाता है। तीसरा प्रश्न जो हमें जगतचंद देता है कि इसने जुआरियों पर, जुआ खेलने पर टैक्स लगा दिया था। पूछा जाता है जुआ खेलने पर टैक्स किसने लगाया था? जगतचंद ने लगाया था। ठीक है, तो ये तीन बातें आपको याद रखनी है। इसके बारे में आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो चंद वंश हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, वहां पर मैंने आपको पूरा डिटेल में बताया है, आप पूरे उसको वहां पे जाके देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, अल्मोड़ा थाने की स्थापना कब की गई? क्वेश्चन पेपर के अंदर पूछा जा चुका है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। अल्मोड़ा थाने की स्थापना 1837 में की गई। ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। अगर अल्मोड़ा जेल पूछी होती, अगर पूछा होता अल्मोड़ा जेल की स्थापना कब हुई तो आप बताते 1816। ठीक है, जेल पूछेगा 1816, थाना पूछेगा 1837, इसी प्रकार अगर पौड़ी जेल पूछेगा तो पौड़ी जेल आपकी 1821 में बनी और एक और थाना आपका बना नैनीताल थाना, इसी के आसपास बना। अल्मोड़ा थाना सैंतीस में बना, नैनीताल थाना 43 में बना। अगला प्रश्न है, भुरमुनी जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो भुरमुनी जलप्रपात ये आपका पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर कब जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कर दिया गया? तो देखिए पहले इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं और फिर इसको हम क्लियर करेंगे। देखिए रामगंगा जो ये राष्ट्रीय उद्यान है इसकी स्थापना 1936 में की गई, इसका नाम रखा गया हेली राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, तो हेली राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना 1936 में की गई। ये भारत का ही नहीं एशिया का पहला नेशनल पार्क था। ठीक है, हेली नेशनल पार्क। जब भारत आज़ाद हो गया, आज़ादी के बाद उन्नीस सौ बावन में हेली नेशनल पार्क का नाम बदलकर रामगंगा नेशनल पार्क कर दिया गया। ठीक है, लेकिन उन्नीस सौ सत्तावन में क्या किया गया, जो ये रामगंगा नेशनल पार्क था इसका नाम बदलकर जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कर दिया गया। तो ये तीन साल आपको याद रखने हैं। 1936 स्थापना, उन्नीस सौ बावन पहली बार नाम परिवर्तन, उन्नीस सौ सत्तावन में दूसरी बार नाम परिवर्तन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कृषि एवं पशुपालन क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले किसानों को सम्मानित करने के लिए किसान रत्न सम्मान यह योजना कब शुरू की गई? तो किसानों के लिए किसान रत्न सम्मान यह देने की शुरुआत कब की गई, यह आपको पूछा जा रहा है। सही आंसर है वर्ष 2010 में की गया। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में भकार शब्द का प्रयोग होता है। यह भी आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और उत्तराखंड में जो ये भकार शब्द है ये आपके खाद्यान्नों के भंडारण के लिए प्रयोग में आता है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। देखिए ये सीरीज आपके लिए इसीलिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तो देखते ही हैं, जैसे हमने ऊपर रामगंगा वाला देखा या उससे पहले हमने जो अलग अदर क्वेश्चन थे अल्मोड़ा जेल वाला देखा, ऐसे प्रश्न पेपर में पूछे जा चुके हैं और उनसे जुड़े हुए भी फैक्ट आपको यहीं पर देखने को मिल जाते हैं, तो आपका रिवीजन भी अच्छे से हो जाता है। चलिए अगले आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, कालसी शिलालेख की खोज किस वर्ष की गई? आप सभी जानते हैं कालसी शिलालेख से लेकर कितने सारे प्रश्न बनते रहे हैं और कितने सारे बनते रहेंगे। तो कालसी शिलालेख की खोज ये आपके 1860 में की गई जॉन फॉरेस्ट के द्वारा। ठीक है, कालसी शिलालेख की खोज किसने करी थी? जॉन फॉरेस्ट ने इसकी खोज करी थी 1860 में। ठीक है, ये अभिलेख, ये जो शिलालेख है ये किसका है? तो यह अशोक का है। ठीक है, मौर्य वंश का ये शिलालेख है, मौर्य वंश में अशोक का ये शिलालेख है। कब का शिलालेख है? तो यह आपके दो सौ सत्तावन बीसी का शिलालेख है। ठीक है, इस शिलालेख से हमें क्या पता चलता है? हमें यह पता चलता है कि जो कुड़िंद थे, कुड़िंद लोग मौर्यों के अधीन थे। ये हमें कहां से पता चलता है? कालसी शिलालेख से। ठीक है, अब बात आती है यह लिपि कौन सी है और इसमें भाषा का प्रयोग कौन सी किया गया है।
तो जो ये कालसी शिलालेख है, इसकी जो लिपि है, लिपि है आपकी ब्राह्मी लिपि इसमें प्रयोग की गई है। और अगर मैं भाषा की बात करूं तो इसमें प्राकृत भाषा का प्रयोग किया गया है। ठीक है, आप इसको ध्यान रखें, प्राकृत भाषा मैंने आपको पहले भी कहा है, इस क्वेश्चन में कंफ्यूजन है कि पाली भाषा होगी या प्राकृत भाषा होगी। अगर आप नेट पर भी चेक करेंगे या कहीं पर भी आप चेक करेंगे अशोक के शिलालेखों के बारे में, आप वहां पर पढ़ेंगे कि अशोक ने एक आध शिलालेखों को छोड़कर अपने सभी शिलालेख प्राकृत भाषा में छपवाए थे। ठीक है, प्राकृत भाषा में ही बनवाए थे अशोक ने अपने सभी शिलालेख। आपको अदर बुक्स में किरण हो या एनसीईआरटी की हो, लूसेंट हो, सभी पे आपको ये फैक्ट मिल जाएगा। ठीक है, तो आपको पहले प्राकृत को ही वहां पे देनी है और अगर प्राकृत ऑप्शन में ना हुआ तो फिर आपको पाली पे जाना है। I hope इस पे कंफ्यूजन नहीं होगा, आपको पहले प्राकृत के साथ ही जाना है और जो नई Pariksha vani है वहां पर भी आपको प्राकृत ही बताया गया है। और एक और चीज़ वहाँ पे मेरे किसी फ्रेंड से भी बात हुई, उन्होंने भी बताया कि जो वहाँ पर बोर्ड लगा हुआ है जहाँ पे ये शिलालेख है, उस बोर्ड में भी लिखा गया है कि ये प्राकृत भाषा का शिलालेख है। अगला प्रश्न है, गोरखा काल में न्यायाधीश को क्या कहा जाता था? पेपर में पूछा गया प्रश्न है, गोरखा काल में न्यायाधीश के लिए विचारी शब्द का प्रयोग किया जाता था, यानी कि जो न्यायाधीश होता था, जो जज होता था, उसको विचारी कहते थे। जो लोगों की सजा या उनके जो उन्होंने, जो भी उन्होंने वो किए हैं, अपराध किए हैं, उनके ऊपर जो विचार करेगा वो हो गया विचारी। अब यहां से देखिए आपको कितने फैक्ट मिलेंगे। ये तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो गया, आपने पढ़ा भी होगा, उसे विचारी कहते हैं। कामी किसको कहा जाता था गोरखा काल में? तो जो शिल्पकर्मी होते थे, शिल्पकर्मियों के लिए कामी शब्द का प्रयोग होता था। ठीक है, कठुआ किनको कहते थे? तो कठुआ उन लोगों को कहा जाता था जो गोरखा काल में ब्राह्मण दास होते थे, यानी कि वे ब्राह्मण जिनको गोरखों ने अपना दास बनाया हुआ था, ब्राह्मण दासों के लिए वो कठुआ शब्द का प्रयोग करते थे। ठीक है, तो ये दो नाम आपको याद रखने हैं, कामी शिल्पकर्मी होते थे, कठुआ जो ब्राह्मण दास होते थे उनके लिए कठुआ शब्द का प्रयोग किया जाता था। गोरखे ब्राह्मणों के लिए एक और स्टेटमेंट भी कहते थे, जो आपने पहले भी कई बार पढ़ा होगा कि गोरखे कहते थे ब्राह्मणों के पैर पूजे जाते हैं, सर नहीं पूजा जाता। तो वो ब्राह्मणों से भी काम करवाते थे और इन जो ब्राह्मण दास होते थे उनके लिए वो कठुआ कहते थे। इसके अलावा जो ये नौ है तो नाई के लिए नौ शब्द का प्रयोग करते थे। ठीक है, जो नाई होता था। आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, हेंवल घाटी कहाँ स्थित है? तो घाटियों को लेकर भी प्रश्न बनते रहे हैं। हेंवल घाटी ये आपके टिहरी जनपद में स्थित है। एक और घाटी है जो टिहरी में है, आपको याद रखनी है, थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है। देखिए सोल घाटी आपको पूछा जाएगा, सोल घाटी कहाँ पर है, तो आप बताएंगे टिहरी गढ़वाल में। और अगर आपको पूछा जाए सौर घाटी कहाँ है, तो ये आपके पिथौरागढ़ में स्थित है। ठीक है, तो इसलिए मैंने आपको यहां पर बताया उसको सौल घाटी पूछेगा, अगर सौल पूछेगा तो ये आपका टिहरी होगा और अगर सौर पूछा जाएगा तो ये आपका पिथौरागढ़ होगा। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे Uttarakhand GK MCQ series का पार्ट हमने 41 यहाँ पर देखा। उम्मीद करता हूँ आपको प्रश्न अच्छे लगे होंगे और साथ ही जो हमने यहाँ पे अतिरिक्त तथ्यों को यहाँ पे जाना वो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करें और साथ ही अपना स्कोर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपका जो भी कम स्कोर रहा है यहाँ पे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं कि 20 में से आपके कितने मार्क्स आए और वीडियो आपको कैसा लगा ये भी ज़रूर बताएं। जैसा आप जानते हैं एग्जाम नज़दीक आ रहे हैं तो अभी हमारी जो उत्तराखंड प्रैक्टिस सीरीज़ है उसी को अब ये चल रही है। बहुत ही जल्दी, बहुत ही जल्दी हमारी हिंदी की सीरीज़ और जीके की सीरीज़ दोनों की रिवीजन सीरीज़ आने वाली हैं। तो बस आपको पूरा जो रिवीजन है, पूरा जो आपका जानकारी है, सब कुछ यहीं पर मिलेगा। बहुत जल्दी ही काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे कि हिंदी को भी शुरू करें, हिंदी के साथ इनको करें, तो बहुत जल्दी मैं आपको कहना चाहूँगा हिंदी को भी शुरू करने वाले हैं। साथ ही इनके प्रैक्टिस सेट भी होंगे और जीके, जीएस, कंप्यूटर इनके लिए भी काम चल रहा है। बहुत जल्दी इनकी वीडियोज़ आपके पास आ जाएगी। Thank you friends.